Okay students, now take out your maths book. Open your page number uh, 47, chapter 7, jugs and mugs. I already done uh, this activity. हमने अभी ये लेमन जूस वाली एक एक्टिविटी की थी, इसकी आपको वीडियो मुझे सेंड करना है। इस चैप्टर को आपको अच्छे से पूरा रीड करना है। आप ये रीडिंग करेंगे घर पे और इसमें जो भी एक्टिविटी दी है इसको घर पे कर कर देखेंगे, ठीक है। Then take out your practice book. Practice book page number 28. Okay, assessment 1. Now solve first question. Number the following containers in increasing order of their capacity. क्या करना है आपको इसमें? इंक्रीजिंग ऑर्डर में जो जितनी कम कैपेसिटी लेगा, मैंने एक कैपेसिटी की आपको वीडियो भेजी थी, जो जितना कम वाटर लेगा, जितना कम चीजें लेगा, उसमें आपको नंबर देना है, ठीक है। जैसे देखिए इंजेक्शन, इंजेक्शन में सबसे ज्यादा वाटर आएगा कि सबसे कम वाटर, कम वाटर आएगा? हाँ, सबसे कम। तो ये क्या हुआ? इंक्रीजिंग। आपको ये जो केन दिख रही है, ये इसमें ज्यादा वाटर आएगी कि इस कंटेनर में ज्यादा वाटर आएगा, बताइए? हाँ, तो इसमें उससे कम आएगा, इंजेक्शन में सबसे कम, सेकंड में ये, थर्ड में ये, ठीक है। ऐसे ही आपको सेकंड भी देखिए, जग, टब, बकेट दिया है, इन तीनों में से इंक्रीजिंग ऑर्डर सबसे ज्यादा कौन सा होगा, उसमें आपको first number, second number, third number लिखना है, ठीक है। ये वाली एक्टिविटी आप अपनी बुक में करेंगे। Second question, in the figure given below four glasses fill container 1, 6 glasses fill container 2 and 3 glasses fill container 3। Okay, देखिए आपको यहाँ पे दिया हुआ है, 4 ग्लासेस दिया हुआ है फिल कंटेनर 1 नंबर पे। तो ये क्वेश्चन हम पढ़ते हैं, which container has the maximum capacity, सबसे ज्यादा कैपेसिटी कौन से कंटेनर में है, बताइए। कितनी ग्लास लिया सेकेंड नंबर पे? 6 ग्लास फिल कंटेनर 2, है ना, सेकेंड नंबर पे लिया ना, सबसे ज्यादा ग्लास फिल किया। 2 number, which container holds the least capacity of liquid, सबसे कम किसने लिया है? थर्ड नंबर, तो वो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? 3 नंबर। ओके, देन आपको assessment number 2, page number 29, ये आपको एक्टिविटी घर पर करके देखनी है। Look at the picture of utensils and estimate how much does does each utensils hold. देखिए फर्स्ट हम पढ़ते हैं how many cups of water in one jug. आप घर में कप लेंगे जिसमें टी पीते हैं ना, वो वाला कप लेंगे, उस कप से जग में आप एक जग लेंगे, उस कप से जग में वाटर डालेंगे और यहाँ पर लिखेंगे कि कितने कप्स आपने वाटर डाला जग में। ठीक है, ये आपको करते हुए की वीडियो बनानी है, then इसके बाद आप इस पे लिखेंगे। ठीक है, फिर मुझे सेंड करेंगे। सेकेंड ऐसे दिया है how many drops of water in one spoon. आप एक स्पून लेंगे, उसमें वाटर की ड्रॉप डालेंगे, कितने ड्रॉप्स में आपकी वन स्पून फिल होती है वो यहाँ पर लिखेंगे। How many spoon of water in one glass. आप अब स्पून से ग्लास में वाटर डालेंगे, वो जितनी स्पून आप डालेंगे उतने ही नंबर यहाँ पे आप लिखेंगे। सेम ऐसे आपके तीनों क्वेश्चंस करने हैं। यहाँ पे आपको ग्लास लेनी है तो बॉटल को फिल करना है। यहाँ बॉटल लेंगे, स्मॉल बॉटल लीजिएगा, उसमें जग में, जग से फिल करना है, कितने जग वाटर आता है बॉटल में। ऐसे जग में, जग से आपको किसमें फिल करना है, बकेट में। तो कितने जग्स आपने बकेट में डाले वो नंबर आप यहाँ पे लिखेंगे और उसकी वीडियो मुझे जरूर सेंड करेंगे। ऐसे ही आपको सेकंड क्वेश्चन दीजिए, देखिए आंसर द फॉलोइंग। आपको ये वाली क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है वो अपनी कॉपी में भी सॉल्व करना है। Do make two glass of lemonade, Siddhi needs a lemon, how many lemons will she need to make this this of lemonade. आपको देखो ये जो इतनी ग्लासेस दी हुई हैं, है ना, आपको टू ग्लास में कितने लेमन लग रहे हैं, वन लेमन। कितने लेमन लग रहे हैं, वन लेमन। तो हमारे पास यहाँ पे कितने ग्लासेस हैं, two four six eight, eight glasses है। तो एट ग्लासेस में हमें कितने लेमन लगेंगे, जैसे टू ग्लास में वन लेमन लगा तो हम इसको ऐसे डैश लगा के काउंट कर लें। टू ग्लास में वन लेमन, टू ग्लास में वन लेमन, टू ग्लास में one lemon and two glass में वन लेमन। कितने ग्लास में हमें, एट ग्लासेस में कितने लेमन लगे, फोर लेमन्स। कितने लेमन्स, फोर लेमन्स। ऐसे ही आपको ये आंसर में लिखना है। Then second, Raju serves tea of from a kettle, how many cups of tea will he serve from two kettles. देखिए वन केटल से उसने फोर कप्स सर्व किए, ठीक है, तो टू केटल्स में कितने कप्स सर्व करेगा, वन कप में, वन केटल से फोर कप को सर्व कर रहा है, तो टू केटल्स में कितने सर्व कर देगा, फोर मल्टीप्लाई फोर या फोर को जैसे फोर हमने यहाँ पे कप्स ले लिए, वन कैटल हो गए, फोर, फिर से हमने सेकंड कैटल पे ले ली, कितने हो जाएँगे? एट। कितने हो जाएँगे? एट कप्स। तो यहाँ हम कितना लिखेंगे? एट। आपको ऐसे ये वाले क्वेश्चंस भी अपनी कॉपी में भी सॉल्व करना है और ये बुक में सॉल्व करके यहाँ पर आंसर्स लिखेंगे। ओके, देखिए <coughs> सॉरी वेट, यहाँ पे हमने कितने ले लिए? एट। यहाँ पे हमने फोर कप्स लिए और यहाँ पे भी हमने फोर कप्स लिए, है ना। फोर कप टी लेंगे तो फोर फोर कितना हो जाएगा? एट। ऐसे ही हम यहाँ पे चॉकलेट ऑफ मिल्क भी ले रहे हैं। ये आप सॉल्व करेंगे और ये सॉल्व करने के बाद मुझे वर्कशीट सेंड करेंगे और एक इसकी वीडियो जरूर बनाएँगे। Okay okay, bye bye, have a nice day. Okay students, अब हम असेसमेंट नंबर थ्री करेंगे। First of all read this line. Two main units for measuring the capacity in the metric system are litre and millilitre. ये यूनिट होती है हमारी मेजरिंग कैपेसिटी करने के लिए। जैसे हम पेट्रोल डलवाने जाते हैं तो वहां भी मेजर करके देते हैं ना लीटर मिलीलीटर में, वैसे ही मिलीलीटर किस में आता है? जो मेडिसिन वगैरह आप लेते होंगे तो देखते होंगे जब आपको मम्मी दवाई देती है तो उसमें एम एल लिखा होता है, मिलीलीटर लिखा होता है, पर जब हम पेट्रोल डलवाने जाते हैं तो वहां लीटर लिखा होता है। It means litre क्या होता है? जब ज्यादा क्वांटिटी हम लेते हैं, ज्यादा कैपेसिटी होती है उसकी, वो लीटर में मेजर किया जाता है। और जो कम क्वांटिटी लेते हैं, कैपेसिटी उसकी कम होती है, उसको हम किस में मेजर करते हैं? मिलीलीटर में। ओके, देखो फर्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। राइट the unit litre और millilitre you would use to measure the liquid in the following container. ये हमको कैन दिया हुआ है, अभी बड़ा कैन है ना, अब कैन, इस कैन में मिलीलीटर आएगा कि लीटर आएगा? यस, लीटर। अब ये देखिए आई ड्रॉप, आई ड्रॉप आप आंखों में दवाई डालते हैं उसको किस में आप मेजर करेंगे? उसमें बहुत सारा तो नहीं भर सकते, तो वो किस में हम करेंगे? मिलीलीटर में। ऐसे ही आपको ये कंटेनर दिया हुआ है, ये कंटेनर भी किस में आएगा? मिलीलीटर में, क्योंकि इसमें भी कम आएगा, उतना नहीं आ पाएगा। बॉटल किस में है? बॉटल में हम ज्यादा ले सकते हैं। पेट्रोल वगैरह भी कभी कभी देखते हो बॉटल में लेकर आते हैं, वो भी किस में होता है? लीटर में। हम ऑयल भी लेकर आते हैं, आप घर में ऑयल उठाकर देखिएगा, मम्मी जो लेकर आते हैं आपको वेजिटेबल बनाती है, वो भी किस में आता है? लीटर में। ओके, कप, कप में आप टी पीते हो तो उसमें थोड़ी सी लेते हो ना, वो किस में करेंगे हम? मिलीलीटर में।
Yes, second question is read and write how many milliliter liquid is in each measuring jar. आपको ये ऑब्जर्व करना है कि इस जार में कितने अमाउंट दिया हुआ है, जिसमें लाइन खींची हुई है, जितना फुल ऑफ वाटर दिया हुआ है उसके आपका अमाउंट लिखना है। जैसे कि यहाँ पे लाइन कितनी दी हुई है, कितना फुल ऑफ वाटर है यहाँ पे 300 मिलीलीटर। यहाँ पे ऑब्जर्व करिए कितना है 400 मिलीलीटर। अब यहाँ पे ऑब्जर्व करिए, देखिए कितना है, 200 से थोड़ा सा ज्यादा है, 200 के बाद 5 है तो 250 millilitre. Okay, then last यहाँ पे ऑब्जर्व करिए कितना है 450 millilitre. Okay, then third question is colour, colour the amount of water written below the each measuring jar. अब आपको यहाँ पे क्या करना है, जो ये अमाउंट दिया हुआ है, जो ये अमाउंट दिया हुआ है यहाँ पे, जैसे कि 500 मिलीलीटर, तो आप 500 मिलीलीटर तक क्या कर देंगे, कलर कर देंगे। क्या कर देंगे, कलर। ठीक है, ऐसे आप कलर कर देंगे इसको। ठीक, देन यहाँ पे 700 मिलीलीटर दिया तो 700 तक हम ऐसे लाइन खींचेंगे और इसमें ऐसे हम फिल कर देंगे। ठीक, यहाँ पे जैसे 800 मिलीलीटर दिया है तो 800 मिलीलीटर तक हम इसमें कलर फिल कर देंगे। ओके, ऐसे ही यहाँ पे कितना दिया है 1 मिलीलीटर। अब 1 मिलीलीटर कितना, सॉरी 1 लीटर, 1 लीटर कितना होगा बताइए, 1 लीटर कितना होगा, यस 1000 मिलीलीटर। कितना होगा, 1000 मिलीलीटर। जब 1000 मिलीलीटर होता है तो हमारा कितना बन जाता है, 1 लीटर। कितना बनता है, 1 लीटर। ओके, तो हम इसमें पूरे में कलर कर देंगे। ये वाली वर्कशीट आपको अपनी व-, आ, प्रैक्टिस बुक में ही सॉल्व करना है। ठीक है, देन आप उसके बाद क्या करेंगे, इसकी पिक्चर्स बनाएंगे अपनी कॉपी में और फर्स्ट और second question, first and second question write in your maths text, uh, maths notebook. Okay, आपको फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन अपनी कॉपी में करना है। आपको असेसमेंट नंबर 2 की ये वाली फर्स्ट क्वेश्चन की एक्टिविटी करनी है, सेकंड क्वेश्चन के क्वेश्चन आंसर आप अपनी कॉपी में सॉल्व करेंगे। देन असेसमेंट नंबर 3 का question first and question second आपको अपनी कॉपी में सॉल्व करना है। Okay, okay, bye bye.